Hi everybody, this is Prem, welcome to Educational Hix यार। सो कैसे हो आप सब? Please let me know in the comment section. और अगर आज के इस वीडियो के बारे में हम बात करें तो आज की ये वीडियो class 10th वालों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे class 10th के english grammar में 2021 में जिस तरीके के क्वेश्चन आपके बोर्ड पूछने वाला है या जिस तरीके के क्वेश्चन आपके प्री बोर्ड्स में आ सकते हैं, उन सभी तरीके के क्वेश्चंस की आज हम बहुत सारी प्रैक्टिस करने वाले हैं। और प्रैक्टिस के साथ-साथ हम Tricks भी देखेंगे इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने का, छोटी-छोटी रूल्स को भी पढ़ते जाएँगे और वही अपना पुराना तरीका कि कॉमन सेंस का यूज करके आप gap filling के क्वेश्चंस को देखते ही कैसे कर ले जाओगे, एग्जैक्टली वही सब कुछ देखने वाले हैं और करने वाले हैं। बट बिफोर स्टार्टिंग मैं आपको बता दूँ कि हमने ऑलरेडी class 10th के इंग्लिश Sample Question Paper को सॉल्व कर रखा है। जो लेटेस्ट Sample Paper बोर्ड ने रिलीज करा है उसको हमने सॉल्व कर रखा है। Part-A की वीडियो आपको अलग मिल जाएगी, पार्ट बी की वीडियो हमने अलग अपलोड करी है। ये दोनों वीडियोस Tricks के साथ सॉल्व है, तो जाओ यार वीडियो को जरूर देखना। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन दोनों वीडियोस की लिंक मिल जाएगी। So let's get started with this video. फटाफट सब्सक्राइब कर दो अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हो, और घंटे को भी दबाना ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन लगातार आपको मिलती रहे। सो Previous year questions gap filling के जो हमारी CBSE बोर्ड ने 2015 से लेके 2020 के बीच में जितने भी gap filling के क्वेश्चंस बोर्ड ने पूछे हैं, उन सभी क्वेश्चंस को हमने अपने लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग मॉडिफाई किया है और आपके लिए लेके आए हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड यार। हमारी पहला क्वेश्चन आता है हमारे सामने, elephants dash the largest land mammals. देखो सबसे पहले जो gap filling का क्वेश्चन आता है, जब भी आप gap filling के क्वेश्चन को देखो तो सबसे पहला काम ये करो कि ये आइडेंटिफाई करो कि ये जो पर्टिकुलर पैसेज है ये कौन सी टेंस में है। चलो थोड़ा पता लगाने की कोशिश करते हैं। Elephants, elephants dash the largest land mammals, और आपके पास ऑप्शंस हैं इज, आर, वॉज और वर। अब देखो भाई बहुत ही सिंपल सी बात है, अगर हम इस पर्टिकुलर सेंटेंस को देखें ना तो elephants dash the largest land mammals, जो हाथी होती है वो हमारी जमीन पर पाए जाने वाली सबसे बड़ा जीव है। अब भी तो है ना मेरी जान, ऐसा थोड़ी है कि एलिफेंट पहले सबसे बड़े थे अब उनसे कोई और बड़ा जानवर आ गया है, ऐसा तो है नहीं ना। एलिफेंट्स अब भी लार्जेस्ट एनिमल है, है कि नहीं? तो बात किस चीज की हो रही है? प्रेजेंट टाइम की हो रही है। तो सबसे पहले वॉज और वर तो हट जाएगा, क्यों? क्योंकि वाज और वर जो है वो पास्ट की हेल्पिंग वर्ब है, पास्ट कॉन्टिन्यूअस की हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है। अब हमें चूज करना है इज होगा या आर होगा। अब तुम ही बताओ, प्लूरल नाउन के साथ तुम इच का यूज करते हो या आर का यूज करते हो? बहुत ही सिंपल है, ये जो हमारा एलिफेंट्स है ना ये प्लूरल है, और प्लूरल के साथ हम हमेशा प्लूरल वर्ब का यूज करते हैं। अब तुम बताओ इज और आर में कौन सा प्लूरल है? बहुत ही सिंपल, आर हमारा प्लूरल हेल्पिंग वर्ब है, तो एलिफेंट्स आर द लार्जेस्ट, समझ में आया? Elephants are the largest land mammals, समझ में आ गया होगा। चलो आगे देखते हैं। Three species of elephants dash living today. अब हम जानते हैं कि ये जो हमारा पर्टिकुलर पैसेज है ना, ये प्रेजेंट में चल रहा है, तो सबसे पहले पास्ट और फ्यूचर के ऑप्शंस को कट कर दो। जैसे देखो जो हैड बीन है ये हमारा पास्ट का हेल्पिंग वर्ब है, तो ये वाला तो कट कर दो। विल, विल तो हमारा फ्यूचर का है, तो इसे भी कट कर दो। अब हमारे पास केवल दो ऑप्शन बचे हैं, या तो आर लिविंग फिल होगा या तो हैव बीन लिविंग फिल होगा। अब मैं आपको बता दूं, इज, एम और आर का यूज हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में करते हैं और हैज बीन और हैव बीन का यूज हम प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में करते हैं। इतना तो पता है ना, टेंस तो तुमने पढ़ा होगा ना, बिल्कुल यस। अब देखो फिर से थोड़ा क्वेश्चन को पढ़ते हैं कि three species of elephants, plural noun के बारे में बात हो रहा है कि जो हाथियों की तीन प्रजातियां आज पाई जाती हैं। अब देखो आर लिविंग होगा या हैव बीन लिविंग होगा, आपको क्या लगता है मेरी जान? आर लिविंग होगा। अब क्यों आर का यूज होगा? क्योंकि हैव बीन तब होता जब सेंटेंस में कोई टाइमिंग दी गई रहती। जैसे अगर ये होता कि three species of elephants have been living since 1990 या सिंस 1999 या फॉर 3 इयर्स या फॉर 10 इयर्स, अगर ऐसा कुछ टाइमिंग दिया रहता तब हम हैव बीन का या हैज बीन का यूज करते। लेकिन अगर यहां पर टाइमिंग नहीं दिया गया है तो हमारे लिए बहुत ही सिंपल है, हम या तो आर का यूज करेंगे या तो इच का, बट यहां पर एलिफेंट्स है जो कि प्लूरल नाउन है, इसलिए हम सेकंड ऑप्शन में भी आर का यूज करेंगे। समझ में आया? चलो आगे पढ़ते हैं कि three species of elephants are living today, elephants dash other elephantidae were once classified with other thick skinned. अब देखो सी वाले के पास हमारे पास चार ऑप्शन है, विथ, ऑल्सो, एंड और बट। अब आप बताओ क्या फिल होगा। फिर से थोड़ा क्वेश्चन को पढ़ते हैं। देखो यहां पर ये conjunctions है ना, एंड हो गया या बट हो गया या विथ हो गया, ये जोड़ने का काम करते हैं। तो देखो पहले क्या क्या जोड़ना है, एलिफेंट्स को जोड़ना है और अदर एलिफेंडाई। अदर एलिफेंडाई का मतलब क्या होता है? छोटे छोटे एलिफेंट्स के जो बच्चे होते हैं। तो यहां पर कहना क्या चाह रहा है, कहना चाह रहा है कि हाथी और छोटे छोटे जो और भी हाथी हैं उन्हें थिक स्किन्ड मैमल्स कहा जाता है। ठीक है, तो और का यूज हो रहा है, तो यहां पर हम क्या यूज करेंगे, एलिफेंट्स एंड अदर एलिफेंडाई। समझ में आया? एलिफेंट्स और दूसरे जो छोटे छोटे हाथी हैं उनकी बात हो रही है। ठीक है, जैसे हम बोलते हैं ना किसी किसी दुकान का नाम होता है लल्लू जी एंड सन्स, मतलब लल्लू जी की दुकान है और उनके बेटों की दुकान है। बिल्कुल ऐसे ही एलिफेंट्स एंड अदर एलिफेंडाई, समझ गए? अब चलो आगे पढ़ते हैं कि elephants and other elephantidae were once Classified with other thick skinned. The elephant's gestation period is 22 months dash longest for any land mammal. अब आपको क्या लग रहा है कि क्या फिलअप होगा? आपके पास ऑप्शन है ए, एन, विच या द। चलो एक एक करके यहां पर फिल करके देखते हैं और देखते हैं कि क्या सटीक बैठता है। जैसे देखो, the elephant's gestation period is 22 months, a longest नहीं, एन लॉन्गेस्ट नहीं, विच लॉन्गेस्ट नहीं, द लॉन्गेस्ट, हाँ ये हो सकता है। अब तुम पूछोगे कि भैया हमने द का यूज क्यों किया? क्योंकि मेरी जान इसके आगे देख रहे हो ये सुपरलेटिव डिग्री है। ये एडजेक्टिव की कौन सी डिग्री है? ये एडजेक्टिव की सुपरलेटिव डिग्री है। कौन सी? सुपरलेटिव डिग्री। जिस भी एडजेक्टिव के लास्ट में ई एस टी या एस और टी लगा होता है उसे हम सुपरलेटिव डिग्री का नाम देते हैं और सभी सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम केवल द का यूज करते हैं। जब हम आर्टिकल्स पढ़ रहे होंगे तो उसमें हमें पढ़ाया गया होगा कि द का यूज कहां कहां होता है, सुपरलेटिव डिग्री के पहले भी होता है। ठीक है, जैसे honesty is the best policy, best के पहले द लगा है। ऐसे ही बहुत सारी, कोई भी आप सुपरलेटिव डिग्री ले लो उसके पहले द का ही यूज होता है। तो याद रहेगा, कोई ऐसा एडजेक्टिव जिसके लास्ट में एस टी या ई एस टी आ रहा है उसके पहले हम हमेशा द का यूज करेंगे। समझ में आया? तो इस तरीके से हमारा जो पहला gap filling का क्वेश्चन था वो बहुत ही आसानी से हो गया। चलो अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है question number 2 of gap filling. ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो और वही अपना पुराना तरीका और पहला तरीका क्या होगा कि मेरे भाई टेंस को पहचानो कि इस पर्टिकुलर gap filling में कौन से टेंस का यूज हुआ है। चलो थोड़ा पढ़ते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि very few people dash loneliness, बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जो अकेलेपन को क्या करते हैं, एंजॉय करते हैं। अब बात किस चीज की हो रही है? प्रेजेंट की बात हो रही है ना। अब ऐसे, ऐसा तो है नहीं ना कि अब वो जो कम लोग पहले थे जो एंजॉय करते थे जिंदगी को, अब वो नहीं है। अब भी लोग अपनी जिंदगी को एंजॉय करते हैं। अब भी जो लोग अकेले हैं वो अब भी एंजॉय करते हैं कि नहीं करते? बिल्कुल, इसी के लिए ये पर्टिकुलर जो पैराग्राफ है ये प्रेजेंट टेंस का पैराग्राफ है और हम कौन से वर्ब का यूज करेंगे? प्रेजेंट वर्ब का यूज करेंगे। चलो देखते हैं, वेरी फ्यू पीपल। अब देखो सबसे पहले जो एंजॉयड है इसको हटा दो क्योंकि ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है, पास्ट टेंस में यूज होती है। एंजॉइंग को हटा दो क्योंकि एंजॉइंग का यूज तब होता जब हमारा इस सेंटेंस में इज एम या आर का यूज हुआ होता। क्यों? क्योंकि इन्हीं हेल्पिंग वर्ब्स के साथ तो आईएनजी फॉर्म लगता है ना, तो मेरे भाई आईएनजी तो लगेगा नहीं। अब बचा केवल दो ऑप्शन, या तो एंजॉय होगा या तो एंजॉयस होगा। अब देखो एंजॉय तब यूज होता है जब प्लूरल सब्जेक्ट हो और एंजॉयस तब यूज होता है जब सिंगुलर सब्जेक्ट हो। आपको पता है ना, आपने प्रेजेंट इंडेफिनिट जब पढ़ा होगा तो वहां पर आपको बताया गया होगा कि अगर कोई भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म अगर उसमें हम यस या ईएस ऐड कर देते हैं तो वो सिंगुलर बन जाता है। जैसे जो एंजॉयस है यहां पर, ये सिंगुलर है, ये सिंगुलर है, ठीक है, सिंगुलर वर्ब है। और यहीं पर जो एंजॉय है इसमें एस और ईएस नहीं लगा है, इसलिए ये क्या है, इसलिए ये प्लूरल है। अब इन्हीं दोनों में से कोई एक होगा, लेकिन डिपेंड करता है कि हमारा सब्जेक्ट सिंगुलर है या प्लूरल है। जैसे देखो वेरी फ्यू पीपल, लोगों की बात हो रही है, तो ऐसा है नहीं ना कि किसी एक व्यक्ति को हम कह देंगे पीपल, ऐसा थोड़ी होता है मेरे भाई। बहुत सारे लोग होते हैं तब जाकर हम कहते हैं पीपल। तो जब बहुत सारे लोग हो गए तो प्लूरल हो गया, और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ हम केवल प्लूरल वर्ब का यूज करते हैं। तो अब बताओ एंजॉय प्लूरल है या एंजॉयस प्लूरल है? एंजॉय प्लूरल है, तो हमारा फर्स्ट gap filling में हम फिल करेंगे एंजॉय। समझ में आया? चलो आगे देखते हैं कि very few people enjoy loneliness. It dash to me, it dash to me that most people dash scared of dash, मतलब बहुत सारे डैश डैश हैं, फिर से पढ़ते हैं। देखो अभी क्या है कि जो दूसरा वाला ऑप्शन है उसमें आपके पास सीम्स दिया है, सीम दिया है, सीम्ड दिया है और विल सीम दिया है। सबसे पहला अपना छोटा सा दिमाग लगाओ कि मेरे भाई ये जो पर्टिकुलर पैराग्राफ है ये प्रेजेंट टेंस में है, तो जब प्रेजेंट टेंस में है तो वर्ब की सेकंड फॉर्म क्या कर रही, तो पहले तो थर्ड ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं होगा, फोर्थ ऑप्शन भी नहीं होगा क्योंकि ये फ्यूचर टेंस का हेल्पिंग वर्ब है। अब बचा क्या, सीम्स और सीम। जो सीम्स है उसमें एस लगा हुआ है इसलिए ये सिंगुलर है। जो सीम है मतलब सेकंड वाला जो ऑप्शन है इसमें एस नहीं लगा इसलिए ये प्लूरल है, मतलब पहला वाला सिंगुलर वर्ब है और दूसरा वाला प्लूरल वर्ब है। अब देखो जो हमारा सब्जेक्ट है वो सिंगुलर है या प्लूरल है। अब तुम ही बताओ इट, इट सिंगुलर सब्जेक्ट है या प्लूरल सब्जेक्ट है? बहुत ही सिंपल, इट हमारा सिंगुलर सब्जेक्ट होता है ना, ऐसे तो बोलते हैं ना इट इज, ऐसे कह सकते हैं कि it is pen, it is laptop, मतलब एक पेन और एक लैपटॉप की बात हो रही है ना। इट का मतलब याद रखना, इट वो प्रोनाउन है जो हमेशा सिंगुलर होता है, किसी एक चीज के बारे में बात करता है, ठीक है। जब हमारा इट सिंगुलर है तो उसके साथ हम सिंगुलर वर्ब का भी यूज करेंगे। तो सिंगुलर वर्ब कौन सा है? ऐसा वर्ब जिसके लास्ट में एस या ईएस लगा हो, ऐसे वर्ब्स को हम सिंगुलर वर्ब का नाम देते हैं। तो हमारे सेकंड ऑप्शन में भरा जाएगा सीम्स।
Very few people enjoy loneliness. It seems to me that most people, most people dash scared of. ऐसा मुझे लगता है कि ज्यादातर लोग डरते हैं। व्हाट? डरते हैं। प्रेजेंट की बात हो रही है तो सबसे पहले वॉस जो थर्ड वाला है, सी वाला ऑप्शन है, उसमें देखो इज का यूज हुआ है, एन का यूज हुआ है, आर का यूज हुआ है और वॉस का भी यूज हुआ है। तो सबसे पहले वॉस को तो कट कर दो क्योंकि वॉस हमारा पास्ट का हेल्पिंग वर्ब है ना, ये पर्टिकुलर जो पैराग्राफ है ये प्रेजेंट का है। समझ में आया? चलो तो भाई जंग किसके किसके बीच में है? या तो इज भरा जाएगा, या तो एन भरा जाएगा, या तो आर भरा जाएगा। अब देखो फिर से पढ़ते हैं कि it seems to me that most people dash scared of. अब देखो डैश स्केयर्ड ऑफ मतलब कोई हेल्पिंग वर्ब भरी जाएगी, या तो इज या तो आर। अब तुम ही बताओ पीपल के साथ क्या यूज करते हैं हम? पीपल अभी मैंने बताया people is a plural noun, बहुत सारे लोगों की बात हो रही है ना यहां पर, तो ये एक प्लूरल नाउन है और पीपल अगर प्लूरल नाउन है तो इसके साथ हम प्लूरल वर्ब का भी यूज करेंगे। अब तुम बताओ इज प्लूरल है या आर प्लूरल है? बहुत ही सिंपल, आर प्लूरल है और इसलिए सी वाले में हम भरेंगे आर। समझ में आया? चलो आगे देखते हैं। Seems to me that most people are scared of dash left on their own. अब तुम बताओ जिस भी सेंटेंस में इज, एम और आर का यूज हो गया उस सेंटेंस में वर्ब की कौन सी फॉर्म यूज होती है? बहुत सही बच्चा पार्टी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी का यूज होता है। याद रखना इज, एम और आर ये हमारे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के हेल्पिंग वर्ब हैं और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में हमेशा आईएनजी फॉर्म का यूज होता है। तो सबसे पहले देख लो कौन कौन सा आईएनजी है, या तो बीइंग या तो हैविंग, केवल इन्हीं दोनों में से कोई होगा। अब फिर से थोड़ा सेंटेंस को पढ़ते हैं कि it seems to me that most people are scared of, लोग डरे हुए हैं। अब देखो फॉर एग्जाम्पल तुम डरे हुए हो तो ये तुम्हारी कंडीशन है, ये तुम्हारी स्थिति है, और स्टेट या स्थिति या कंडीशन को बनाने के लिए, बताने के लिए हमेशा हम बी वर्ब का यूज करते हैं। किस वर्ब का? बी ई, बी ई, ये जो पर्टिकुलर वर्ब है बी ना, इसका मतलब होता है होना। तो यहां पर लोग डरे हुए हैं ना, तो इसलिए बीइंग का यूज करेंगे। हमें पता है कि जो फोर्थ वाला है उसमें केवल आईएनजी फॉर्म भरना था और आईएनजी फॉर्म हमारे पास केवल ऑप्शन नंबर सेकंड में है और ऑप्शन नंबर फोर्थ में है। लेकिन भाई अब ऑप्शन सेकंड भरे कि फोर्थ भरे, इसमें भी कंफ्यूजन है। तो देखो यहां पर किस चीज की बात हो रही है, यहां पर बात हो रही है कि इट सीम्स टू मी, मुझे ऐसा लगता है कि जो ज्यादातर लोग हैं वो डरे हुए हैं। ये इनकी स्थिति है लोगों की कि लोग डरे हुए हैं, और लोगों की कंडीशन या स्टेट बताने के लिए हम बी वर्ब का यूज करते हैं। बी का मतलब क्या होता है? होना। समझ गए? तो हमारा second option is the correct option और डी वाले में हम भर देंगे बीइंग। समझ में आया? कितनी छोटी छोटी बातें हैं जो हमें ध्यान रखनी होती है gap filling में। यस, चलो चलते हैं अपनी थर्ड क्वेश्चन पर और देखते हैं कि उसे कैसे कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर थ्री हमसे क्या कह रहा है? कह रहा है कि a witty person is one, एक चालाक व्यक्ति वो होता है डैश हैज द एबिलिटी, जिसके पास एबिलिटी हो। तो इस ब्लैंक में क्या भरा जाना चाहिए? जिसके, यही तो हिंदी में फिल होना चाहिए ना। अब आपके पास ऑप्शंस हैं चार। अब आप ये बताओ कि जिसके के लिए हम कौन से वर्ड का यूज करते हैं? क्या हु का यूज करते हैं हम, क्या विच का यूज करते हैं? विच का मतलब क्या होता है? कौन सा। हुज का मतलब क्या होता है? किसका। वेयर का मतलब होता है कहां। केवल क्या बचा? बचा केवल हमारा हु, ठीक है। तो हु हम फर्स्ट वाले ऑप्शन में फिलअप कर देंगे, ठीक है। अब देखो याद रखना, जो हु है वो हमेशा लिविंग थिंग्स के लिए यूज होता है। किसके लिए यूज होता है? लिविंग थिंग्स के लिए। जैसे देखो यहां पर जो चालाक व्यक्ति है, चालाक व्यक्ति क्या है? एक लिविंग थिंग्स है ना, तो इसलिए हम यहां पर हु का यूज करेंगे। अब यहीं पर अगर कोई पर्सन के जगह कोई चीज होती तो हम विच का यूज कर सकते थे, क्योंकि विच का यूज नॉन लिविंग के पहले यूज होता है, ठीक है। हुज का यूज किसी से रिलेशन बताने के लिए होता है। रिलेशन मतलब फॉर एग्जाम्पल आप बचपन में पूछते थे ना, हुज पेन इज दिस, किसकी पेन है ये, तो आपका इस पेन से रिलेशन क्या है। जैसे मैं पूछूं हुज गर्लफ्रेंड इज दिस, किसकी गर्लफ्रेंड है ये, तो रिलेशन, ठीक है। हुज का यूज हमेशा रिलेशन बताने के लिए होता है, तो भैया, और वेयर का यूज हमेशा प्लेस को दिखाने के लिए होता है। तो हमारा यहां पर क्या फिलअप होगा? करेक्ट आंसर होगा हु, क्योंकि हु किसी पर्सन को रिफर करता है और यहां पर एक पर्सन की ही बात हो रही है, एक चालाक व्यक्ति की बात हो रही है। समझ में आया? आगे देखते हैं बी वाला ऑप्शन कि a witty person is one who has the ability, जिसके पास काबिलियत हो। किस चीज की काबिलियत हो? To say clever and amusing things, मजेदार चीजें बोलने की जिसके पास काबिलियत हो उसको हम चालाक व्यक्ति कहते हैं। अब बी के लिए आपके पास ऑप्शन है इन, ऑफ, विथ और टू। ये चारों प्रेपोजिशंस हैं हमारे। अब आप बताओ आपको क्या लगता है क्या फिलअप होना चाहिए? थोड़ा ध्यान से पढ़ो। एक चालाक व्यक्ति वो होता है who has the ability dash say. से क्या है हमारा? से हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। और याद रखना अगर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आया है और उसके पहले कोई खाली स्थान है, ब्लैंक है, आपको फिल करना है, तो याद रखना हमेशा वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के पहले हम टू का यूज करते हैं, हमेशा टू का यूज करेंगे। जैसे to teach, to study, to read, to sing, to throw, to play, ठीक है, समझ में आया? हमेशा वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के पहले केवल एक ही प्रीपोजिशन का यूज होता है और वो है टू, टी और ओ। तो जब कभी भी आपको ऐसा कोई ब्लैंक मिले जिसके सामने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भरी हुई हो या जिसके सामने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखी गई हो, तो हमेशा टू का यूज करना। गॉट इट। चलो आगे चलते हैं कि एक चालाक व्यक्ति वो होता है जिसके पास एबिलिटी होती है क्लेवर और अम्यूजिंग थिंग्स बोलने की, ठीक है, ऐसा टीचर ने बताया, ठीक है, समझ गए। अब उसके बाद टीचर ने पूछा, टीचर ने आस्क किया। अब देखो, जब कभी भी हम डायरेक्ट स्पीच के क्वेश्चन को इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो हम आस्क वर्ड का यूज करते हैं, पता है ना। फॉर एग्जाम्पल अगर डायरेक्ट स्पीच में यह दिया गया है कि Prem sir said comma inverted comma what is your name, ठीक है, तो आप इसको इनडायरेक्ट में जब चेंज करोगे तो क्या हो जाएगा, Prem sir asked, Prem sir ने पूछा, समझा। और जब कभी भी इनडायरेक्ट स्पीच में आस्क वर्ड का यूज हो जाए तो उसके बाद हमेशा इफ का यूज होता है। आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते टाइम आपने पढ़ा होगा कि जब भी हम डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं और अगर डायरेक्ट स्पीच में कोई क्वेश्चन है तो वो इनडायरेक्ट में आस्क वर्ड हो जाता है और आस्क के साथ लग जाता है इफ, ठीक है। तो देखो ऑप्शन में इफ है क्या, बिल्कुल है। So our third option is the correct option. आगे चलते हैं कि देन ही आस्क्ड, उसके बाद टीचर ने पूछा कि क्या किसी ने सुना है ऐसे किसी व्यक्ति के बारे में। कुछ लोगों ने एक साथ बोला कि sir Birbal dash very witty, Birbal dash very witty. कुछ लोगों ने एक साथ कहा, जब टीचर ने पूछा कि क्या तुम किसी ऐसे इंसान को जानते हो जो बहुत ज्यादा चालाक हो, तो सभी लोगों ने कहा एक साथ कि sir Birbal very witty dash, dash है। अब डैश में क्या भरा जाएगा, वॉस का फिलअप होगा या वर का फिलअप होगा या हैस या इज। भाई हेल्पिंग वो अभी लगानी है, लेकिन याद रखना जो बीरबल थे वो तो पुराने जमाने में थे, अभी तो है नहीं ना। जो बीरबल थे वो क्लेवर थे, वो चालाक व्यक्ति थे, अब, अब, अब तो वो जिंदा नहीं है ना। तो जब थे तो हम पास्ट टेंस का वर्ब का यूज करेंगे। पास्ट टेंस के वर्ब कौन से हैं, केवल दो हैं, वॉज और वर, ठीक है। अब बीरबल हमारा केवल सिंगुलर नाउन है, इसलिए हम वॉज का यूज करेंगे। समझ में आया? Several persons spoke with one voice, sir Birbal was very witty, Birbal बहुत ही चालाक व्यक्ति थे। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। Okay, now we will move to our question number 4। Question number 4 हमसे क्या कहता है, कह रहा है भाई कि यस्टरडे, कल की बात कर रहा है, इसका मतलब ये पूरा पैराग्राफ पास्ट टेंस में है। मैं कहता हूं कभी भी gap filling के क्वेश्चन करो तो सबसे पहला काम ये करो कि भाई टेंस पहचान लो कि पूरा पैराग्राफ या पूरा सेंटेंस कौन से टेंस में है। जैसे ये पैराग्राफ पास्ट टेंस में है, इससे आपको बेनिफिट क्या मिलेगा, वर्ब की फॉर्म्स आपको भरने में इजी हो जाएंगे। जैसे पहला ही क्वेश्चन देख लेते हैं कि कल की बात है, एक रिच महिला वेस्ट बंगाल से दिल्ली आई, पास्ट फॉर्म का यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि ये पूरा पैराग्राफ पास्ट टेंस में है। आपके पास ऑप्शन है चार, कम, कम्स, केम और कमिंग। अब इन चारों में से पास्ट का कौन सा फॉर्म है ये पहचानो। कम, कम तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और प्रेजेंट में यूज होता है, मतलब ये तो होगा नहीं। दूसरा कम्स, ये भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ये भी प्रेजेंट में यूज होता है, तो ये भी यूज होगा नहीं। केम, केम वर्ब की सेकंड फॉर्म है और आपको पता है कि प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर में केवल पास्ट टेंस ऐसा टेंस है जिसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज होती है, ठीक है। दैट मींस कि वर्ब की सेकंड फॉर्म हमारा यहां पर फिलअप किया जाएगा, केम, ठीक है। दैट मींस कि yesterday a rich women from West Bengal came to Delhi to buy jewellery. Got it. आगे चलते हैं कि शी वाज सिटिंग आउटसाइड, वो बाहर बैठी हुई थी ज्वेलरी शॉप के, ज्वेलरी की दुकान के बाहर वो बैठी हुई थी। अब आपके पास यहां पर भी चार ऑप्शंस हैं, ए है, एन है, द है और सम है। ये सेम नहीं, एक्चुअली सम है। गॉट इट। क्या फिलअप करोगे? फिर से सेंटेंस को पढ़ो कि वो महिला बाहर बैठी हुई थी ज्वेलरी शॉप के। अब क्या फिलअप होगा, कौन सा आर्टिकल फिलअप होगा? देखो मैं आपको बता दूं, ये जो ए और एन है वो किसी इनडिफाइनाइट नाउन के पहले यूज होते हैं। किसके पहले? इनडिफाइनाइट नाउन। इनडिफाइनाइट का मतलब पता है? इनडिफाइनाइट का मतलब जिसको आप पहली बार जहां पर जा रहे हो या आप किसी चीज को पहली बार देख रहे हो तो वो आपके लिए इनडिफाइनाइट है, मतलब आप इसे नहीं जानते। तो ऐसे नाउन्स के पहले हम ए और एन का यूज करते हैं। वहीं पर जो द का यूज है वो सभी डिफाइनाइट नाउन्स के पहले यूज होता है। डिफाइनाइट मतलब जानते हो, अगर कोई ऐसी चीज है जिसको आप जानते हो उसके पहले आप द का यूज करोगे। अब देखो क्या करेंगे हम, वो महिला बैठी हुई थी ज्वेलरी शॉप के। अगर वो महिला किसी ज्वेलरी शॉप में बैठी हुई है दैट मीन्स कि वो उस गहने की दुकान को जानती है, नाम वाम पढ़ी है तभी तो अंदर गई है ना मेरे भाई। यस एग्जैक्टली। और ऐसा नाउन जिसको आप जानते हो उसके पहले आप द का यूज करोगे, तो द ज्वेलरी शॉप। चलो आगे देखते हैं। सडनली, लेकिन अचानक दो लड़के अंदर आए और क्या किया, स्नैच्ड, खींच लिया। क्या खींच लिया? चेन खींच लिया। और बीच में ही हमें फिलअप करना है। आपके पास ऑप्शन है एंड, और, बट और हाउ। दैट मीन्स कि कंजक्शन ऐड करना है, यहां पर आपको कंजक्शन फिल करना है सी वाले में। देखो सडनली क्या कह रहा है, कह रहा है कि अचानक दो लड़के वहां ज्वेलरी शॉप में आते हैं और खींचते हैं, स्नैच्ड करते हैं। मतलब यहां पर लड़के आए पहला काम, चेन को खींचा दूसरा काम। इन दोनों को जोड़ने के लिए एंड का यूज करेंगे, लड़के आए और चैन को खींचा। गॉट इट, समझ में आया? तो एंड का यूज करेंगे हम सी वाले में।
डी, डी क्या कहता है? Snatch the chain that she was, हाँ देखो ये, ये पूरा सेंटेंस पढ़ो, फिर से देख लेते हो। देखो सडनली से लेके यहां तक पूरा एक बार सेंटेंस पढ़ो। इसमें हमने क्या फिल किया था, हमने फिल किया था एंड, ठीक है। Suddenly two young boys came there and snatched the chain that she wash, wash. अब आपको पता है वॉश और वर के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आती है। मैंने बताया है कि वॉज और वर जो है वो पास्ट कॉन्टिन्यूअस का हेल्पिंग वर्ब है और पास्ट कॉन्टिन्यूअस में आईएनजी फॉर्म का यूज करते हैं। तो भाई वॉज के बाद हमेशा आईएनजी फॉर्म का यूज होगा। देखो कौन सा आईएनजी फॉर्म है, कोई आईएनजी फॉर्म है? वियर, वियर में तो आईएनजी नहीं लगा। वियर्स, इसमें भी आईएनजी नहीं लगा। वोर, इसमें भी आईएनजी नहीं लगा। वियरिंग, फोर्थ ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। थोड़ी सी कॉमन सेंस की जरूरत है इस। आप देखो एक बहुत ही सिंपल तरीका ये है कि कोई भी फिल को आपको भरना है ना, कोई भी ब्लैंक को आपको भरना है, उस ब्लैंक के आगे पीछे के वर्ड को ध्यान से पढ़ो, उन्हीं में आंसर्स छुपे हुए होते हैं। So this is all about this paragraph. चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number 5 and last question of this video. Fifth question क्या कहता है कि spiders are one of the fascinating creatures. Spiders are one of the, उसके बाद ब्लैंक दिया है और आपके पास ऑप्शन है मोर, मोस्ट, लेस या लीस्ट। इसका मतलब कहने का यह है कि जो स्पाइडर्स होते हैं, जो मकड़ियां होती हैं, वो सबसे कम फैसिनेटिंग क्रिएचर्स होते हैं, मतलब लोग उन्हें पसंद नहीं करते। तो नहीं का मतलब लेस, कम, कम पसंद करते हैं ना। तो अब देखो लेस होगा या तो लीस्ट होगा, मोर और मोस्ट तो होगा नहीं। क्यों? क्योंकि मोर और मोस्ट का मतलब होता है ज्यादा। मकड़ियों को लोग ज्यादा पसंद नहीं करते, मकड़ियों को लोग कम पसंद करते हैं। तो या तो लेस फिल करेंगे या तो लीस्ट फिल करेंगे। अब आपको इतना पता है कि अगर कोई भी द का यूज हुआ है और उसके बाद हमें एडजेक्टिव फिल करना है, जैसे देखो लेस और लीस्ट ये सब क्या है, एडजेक्टिव है। जैसे लेस, लेजर, लीस्ट एडजेक्टिव है, लॉन्ग, लॉन्गर, लॉन्गेस्ट एडजेक्टिव है, हाई, हायर, हाईएस्ट एडजेक्टिव है। आपको ये पता होना चाहिए कि द के बाद हमेशा हम थर्ड वाले एडजेक्टिव मतलब सुपरलेटिव डिग्री का यूज करते हैं। तो यहां पर हम भरेंगे लीस्ट। मैंने बताया था, एक एग्जांपल भी आपको दिया था, आप बोलते हो ना honesty is the best, best के पहले हमने लगाया है द, मतलब किसी भी सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम द का यूज करते हैं, ठीक है। तो द आया है मतलब किसी ना किसी सुपरलेटिव डिग्री का यूज होना है। अब देखो द के बाद हमने यहां पर लीस्ट का यूज कर दिया, so our least is correct option. आगे देखते हैं, spiders are the least fascinating creatures, several hundred species are in India. कुछ हजारों या कुछ, अ, सैकड़ों स्पीसीज मकड़ियों की हमारे इंडिया में क्या की जाती हैं, फाइंड, फाउंड, लोज या लॉस्ट। तो भाई लूज और लॉस्ट तो होगा नहीं, क्योंकि मकड़ियां हमारी इंडिया में खो नहीं गई है, पाई जाती है ना। अब आप बताओ वो आपकी थर्ड फॉर्म का यूज करोगे कि वो आपकी फर्स्ट फॉर्म का? सबसे पहले टेंस देखो, सेवरल हंड्रेड स्पीसीज आर। तो मेरे भाई आपको पता है इज एम आर के बाद केवल दो ही वर्ब के फॉर्म यूज हो सकते हैं, या तो वर्ब की थर्ड फॉर्म या तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी फॉर्म। तो यहां पर वर्ब की थर्ड फॉर्म दी गई है क्या? यस, फाउंड हमारा वर्ब का थर्ड फॉर्म है, इसलिए हम यहां पर फिल करेंगे फाउंड। समझ में आया? Is am are present continuous का हेल्पिंग वर्ब है और इसके बाद हम केवल ING form of verb use करते हैं या वर्ब की थर्ड फॉर्म। जैसे यहां पर फाउंड हमारा वर्ब की थर्ड फॉर्म है, फाइंड तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, तो फाइंड तो होगा नहीं, फाउंड हमारा करेक्ट आंसर है। चलते हैं अपने नेक्स्ट पर कि दे आर क्विक। ये जो मकड़ियां होती हैं ये बहुत ज्यादा फास्ट होती हैं, जब इनके पास कोई आता है तो ये चली जाती हैं, मतलब भाग जाती हैं। दे, दे डैश डोंट स्टिंग, वो, वो हमें काटती भी नहीं है, वो हमें डंक भी नहीं मारती है। इसके लिए क्या है, लेस, लेस फिल करेंगे, दे लेस डोंट, कुछ अटपटा नहीं हो जाएगा? यस, तो लेस तो होगा नहीं। They hardly don't sting, hardly का मतलब होता है कभी नहीं और डोंट का मतलब भी होता है कभी नहीं। दो निगेटिव कैसे यूज करोगे? तो हार्डली भी नहीं होगा। यहां पर हैड का यूज होगा क्या? देखो दे हैड डोंट स्टिंग, नहीं मेरे भाई, क्योंकि हैड हमारा हेल्पिंग वर्ब है और डोंट भी हमारा हेल्पिंग वर्ब है। दो हेल्पिंग वर्ब एक सेंटेंस में कैसे यूज करोगे? तो बचा क्या? ऑफन। अब हम लगाएंगे यहां पर ऑफन, अक्सर। अक्सर जो मकड़ियां होती हैं वो हमें डंक नहीं मारती। समझ में आया? चलो, nor is there bites ever, ना तो उनके काटने से हमें कोई ज्यादा फर्क पड़ता है, यहां तक कि कुछ चींटियों के काटने से जितना दर्द होता है उससे कहीं ज्यादा कम स्पाइडर के काटने से होता है। Many species of spiders inhabit dash environment. क्या फिलअप करना है? आवर, आवर्स, योर, योर्स। अब देखो यहां पर हुआ क्या है, यहां पर आपको पता है एनवायरमेंट का यूज हुआ है और एनवायरमेंट के पहले, एनवायरमेंट क्या है? एनवायरमेंट का मतलब होता है वातावरण। वातावरण किसी एक का तो होता नहीं है ना, हमारा होता है, आवर एनवायरमेंट होता है ना। तो यहां पर हम क्या यूज करेंगे? आवर का यूज करेंगे, आवर्स का यूज हम कर नहीं सकते। योर, तुम्हारा एनवायरमेंट ऐसा थोड़ी कहेंगे, अपना भी तो एनवायरमेंट है ना मेरे भाई, our environment. So this is all about this video यार। आई होप कि यू लव्ड दिस वीडियो, आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मुझे फीडबैक जरूर देना कमेंट बॉक्स में, आपके फीडबैक मुझे मोटिवेट करते हैं और ज्यादा वीडियोस बनाने के लिए। सो चैनल के साथ बने रहिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि हमारे और भी कई आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिल सके। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।